हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्व तो कभी कभी क्या होता है कि हमें Microsoft Excel का कोई डेटा इंटरनेट से कॉपी करना होता है तो उस सिच्विशन में क्या होता है जिसे मालीजी कि यहां पर यह वेबसाइट में आप दिख सकते हैं कि यह डेटा है अगर इसे हमें कॉपी करना हो तो हम यहां से सेलेट करेंगे उसके बाद कंट्रोल सी से कंट्रोल भी करेंगे पेस्ट करेंगे लेकिन डेटा होता प्रॉपरली आता नहीं है यह बहुत सारी फॉर्मेटिंग आपको रिकॉयर्ड होती है उसको ठीक करने के लिए मैं इसका बहुत ही असान तरीका बताने जा रहा हूं आपको कि आप सिंपल यहां से डेटा उठा करके Microsoft Excel में एक टेबल के फॉर्म में प्रॉपरली पेस्ट कर सकते हैं कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे जिस वेबसाइट का डेटा है उस वेबसाइट का यूरल उपर आप कॉपी कर लिए जैसा कि आप देख रहे हैं आपर यह डेटा हमने इस वेबसाइट में सर्च किया हुआ है अगर इसे हमें Microsoft Excel के फाइल में प्रॉपरली पेस्ट करना है तो हम क्या करेंगे उपर इस यूरल को कॉपी करनेंगे ठीक है यह देगी सबसे उपर आपको यूरल दिया होता है इसको Ctrl A से पूरा सेलेट करिए उसके बाद Ctrl C से कॉपी करिए उसके बाद हमें जाना है Microsoft Excel की यानि पेज पे ठीक है तो हमने Microsoft Excel का एक ब्लैंक पेज ओपन कर लिया अब हमें क्या करना है उपर के रिबन में डेटा टैब में क्लिक करना यह रहा डेटा टैब इसके बाद हमको यहां पर फ्रॉम वेब में जाना है यह रहा फ्रॉम वेब इसमें क्लिक कर दीजे तो आप आप देखेंगे यहां पर URL टाइप करने के लिए मतलब URL पेस्ट करने के लिए option आपके सामने आ गया फ्रॉम वेब में ठीक है तो यहां पर यहां पर पेस्ट कर दे रहा है ठीक उसके बाद यहां से OK बटन पर आपको क्लिक करना है तो चलिए OK पर क्लिक कर देते हैं थोड इक विंड़ो ओपेन हो जाएगा आप यहां पर लेफट अड़ साइड में देखिए आपको तीन ऑप्षन दिखते हैं URL दिख रहा है document दिख रहा है और टेबल दिख रहा है ठीक है हमें क्योंकि टेबल कारना है तो हमें क्या करना है टेबल पे क्लिक करना है तो जैसे आप टेबल पर क्लिक करेंगे, देखें राइट साइड में यहां पर टेबल का जो भी फ़ूर डीटेल था, वो सब यहां पर आ गया, ठीक है, अब हमें क्या करना है, अचा आप चाहें तो वैब विईू भी देख सकते हैं, उपर देख सकते हैं, किEO वैब करेंगे तो वो दिखा देगा यह aquest है लेकिन है इना हम आपस से चाहरा अपर आकूड़ आ चुकी है अब हमको क्या के जाना है यहां निएफीerson लोड के option पर क्लिक करना है यह देखिए लोड का option दिया हुआ इस पर क्लिक कर दीजे जो जब आप इस पर load पर क्लिक करेंगे जो देखिए कि वह table पूरी यहां पर page पर आ जाएगी देखिए अब यहां पर देखिए कि पूरी table आ जाएगी अभी as it is बस थोड़ा सा wait यह देखिए पूरी table आपके सामने यहां पर आ जुकी है